Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस Video में हम बात करेंगे Pariksha Pe Charcha 2024 का ऑनलाइन Registration आप कैसे कर सकते हैं, इसका बेनिफिट क्या है और आपको कैसे इसमें आवेदन करना है, कौन-कौन से स्टेप फॉलो करने हैं जिससे आपका Registration सक्सेसफुली इसमें हो सके, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस Video में। और इस Video को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है, आपको लिंक चाहिए, डायरेक्ट लिंक चाहिए, तो आप Video डिस्क्रिप्शन में जाएंगे जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, वहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। तो बात करते हैं अब यहाँ पर Pariksha Pe Charcha 2024 के Registration प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जानकारी दी गई है कि ये क्या है। तो आपसे कहा गया है कि जिस संवाद का हर युवा को बेसब्री से इंतजार है, वो लोकप्रिय कार्यक्रम प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ Pariksha Pe Charcha करीब आ गया है। अपने तनाव और घबराहट को पीछे छोड़ परीक्षा की परेशानियों से मुक्त होने के लिए तैयार हो जाइए। और आप सबकी मांग पर इस बार प्रधानमंत्री के साथ संवाद में न केवल छात्र बल्कि इस बार अभिभावक और शिक्षक भी शामिल होंगे, मतलब पेरेंट्स भी और टीचर भी शामिल होंगे। तो आपके साथ फ्रेंड्स से बातचीत करने के लिए अगर आप प्रधानमंत्री से बातचीत करना चाहते हैं, Pariksha Pe Charcha करना चाहते हैं, तो आपको इसका Registration फॉर्म फिल करना होगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपको इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेना है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको माई गॉव जो इनरोलमेंट प्लेटफॉर्म है उस पर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर Registration करना होगा। याद रखें, प्रतियोगिता कक्षा 6 से 12 तक के स्कूली छात्र छात्राओं के लिए खुली है। छात्र अपनी प्रतिक्रिया प्रस्तुत कर सकते हैं। इसमें माता-पिता और शिक्षक भी भाग ले सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है उनके लिए भी विशेष रूप से डिजाइन की गई ऑनलाइन गतिविधियों में अपनी प्रविष्टियां सबमिट आप कर सकते हैं। छात्र अपना प्रश्न माननीय प्रधानमंत्री जी को अधिकतम 500 शब्दों में सबमिट कर सकते हैं। अब इसमें फ्रेंड्स आपको जो इनाम मिलेगा वो भी आपको बताया गया है। विजेताओं को प्रधानमंत्री के साथ Pariksha Pe Charcha कार्यक्रम में प्रत्यक्ष प्रता-, प्रतिभागी बनने का अवसर मिलेगा। प्रत्येक विजेता को विशेष रूप से डिजाइन किया गया प्रशंसा का प्रमाण पत्र मिलेगा। एक Pariksha Pe Charcha किट भी आपको मिलेगी। और विजेताओं में से छात्रों के एक छोटे समूह को प्रधानमंत्री के साथ सीधे संवाद करने का, उनसे सवाल पूछने का अवसर भी मिलेगा। साथ में ऑटोग्राफ की गई तस्वीर की एक डिजिटल स्मारिका भी आपको मिलेगी। तो ये आपको इनाम में मिलने वाला है। इसके बाद नीचे आपको देखिए यहाँ पर लिंक दिए गए हैं कक्षा 6 के से 12 के छात्रों के लिए, माता-पिता और शिक्षकों के लिए आपको 2 सर्वर के लिंक यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस पोर्टल पर आएंगे और इस पोर्टल पर आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए नीचे Registration का ऑप्शन देखने को मिलता है।
तो यहाँ पर देखिए जो Registration हुआ है छात्र का, टीचर्स का और माता पिता का, उसकी संख्या आपको यहाँ पर दी गई है। और उसके बाद लॉगिन विद ओटीपी है, तो दो सर्वर आपको दिए गए हैं, server one and server two. आप कोई भी ऑप्शन को टिक कर सकते हैं, जो भी ऑप्शन उस समय आपका ऑनगोइंग हो। अब जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आप इसमें क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शंस आएंगे। पहला है आपका फुल नेम और उसके बाद है आपका मोबाइल नंबर या मेल आईडी। इनमें से कोई भी एक जानकारी आप फिल कर सकते हैं और उसके बाद लॉगिन विद ओटीपी पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी डालकर आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने डैशबोर्ड पर यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे और डैशबोर्ड पर लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, आप जिनमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा, क्योंकि वेट करने के बाद ही आपका जो ऑप्शन है वो ओपन होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है ppc 2024 का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको फ्रेंड्स स्क्रॉल करते हुए नीचे आना होगा। स्क्रॉल करते हुए नीचे आने पर देखिए पार्टिसिपेट अस का ऑप्शन है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए अभी कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा होगा, आपको थोड़ी देर वेट करना है अगर आपने लॉगिन कर लिया है तो। तो यहाँ पर फ्रेंड्स 20 से 30 सेकंड के बाद हमने दोबारा से इस पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे सबमिट करने के। तो आप as a student self participation करना चाहते हैं या फ्रेंड्स आप स्टूडेंट हैं और पार्टिसिपेट करना चाहते हैं थ्रू टीचर लॉगिन। इसके अलावा आप टीचर हैं तो आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं, पेरेंट्स हैं तो आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी क्राइटेरिया से आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं आपको दिए गए सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका देखिए जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले स्टूडेंट का नाम आपको देना है, तो ये है आपका फर्स्ट नेम। तो आपका जो फर्स्ट नेम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और इसके बाद आपको आपका लास्ट नेम यहाँ पर देना होगा। आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद आपको फ्रेंड्स आपका जो जेंडर है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से आपको डीओबी सेलेक्ट करनी होगी, जो भी डीओबी आपकी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको देखिए डीओबी के ऑप्शंस मिल जाते हैं, आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन आपका एप्लीकेबल है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद क्लास आपको सेलेक्ट करनी है, कौन सी क्लास में आप हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एड्रेस देना है और यहाँ पर फ्रेंड्स कंप्लीट एड्रेस आपको देना होगा, जो कि फिजिकल सर्टिफिकेट है आपके पार्टिसिपेशन का, वो आपको इसी एड्रेस पर सेंड किया जाएगा। तो पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा विद आपके डिस्ट्रिक्ट, आपके जो स्टेट और आपका पिन कोड के साथ। इसके बाद नीचे है पेरेंट्स नेम, तो आपका जो फादर नेम है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। ये करने के बाद नीचे है आपके स्कूल की जानकारी, तो यहाँ पर स्कूल का नाम आपको एंटर करना होगा और मैं सिर्फ यहाँ पर सैंपल के तौर पर आपको शो कर रहा हूँ, आपको आपकी एक्चुअल जानकारी देनी होगी। इसके बाद इनमें से देखिए कोई बोर्ड का नाम है तो आप बोर्ड सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद अगर बोर्ड नहीं है तो आप स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको आपके स्कूल का जो एड्रेस है, पूरा एड्रेस, वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको कंट्री चूज करनी होगी, आपको यहाँ से आपका स्टेट चूज करना होगा। इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद आपको पिन कोड देना होगा। और ये जानकारी जो है ये सिर्फ स्कूल की है, आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पर आएगा। इसके बाद है एक्टिविटी ऑप्शन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं, इसमें से आपको जो भी सूटेबल लगता है आंसर वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। और अगर फ्रेंड्स आपको इनका जो आंसर है वो देने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, गूगल की हेल्प से भी आप जो है इनका आंसर दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर फुल फॉर्म पूछी गई है तो आप फुल फॉर्म भी गूगल से सर्च कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपसे पूछा गया है क्वेश्चन टू पीएम, तो आपको एक क्वेश्चन जो है आपके चॉइस का वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा और ये आपको 500 कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं लिखना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो क्वेश्चन रिलेटेड होना चाहिए वो होना चाहिए डीलिंग विद एग्जामिनेशन स्ट्रेस। तो एग्जाम स्ट्रेस से आप कैसे डील करेंगे उससे रिलेटेड आपको एक यहाँ पर क्वेश्चन कम से कम 500 कैरेक्टर का, उससे बड़ा ना हो, वो आपको यहाँ पर जो है फिल करना है और उसके बाद यहाँ से इसे सेव ड्राफ्ट कर लेना है। सेव ड्राफ्ट करने के बाद आप इसे यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक मैसेज मिलेगा कि you have successfully submitted for PPC 2024। तो आप यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर आपने फॉर्म को सबमिट कर दिया है। तो उसके बाद आपकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट यहाँ पर हो जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप सिंपली यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं और लॉग आउट होने के बाद आपकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाती है। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप माई गॉव की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो कि ppc 2024 के लिए है, इस पर आकर आप चेकआउट कर सकते हैं। या फ्रेंड्स आपको डायरेक्ट लिंक चाहिए तो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, जॉबरास्ता डॉट कॉम पर आपको वहां पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.